चलिए बच्चों, अब आप मेरे साथ शुरू करने जा रहे हैं LLP act 2008। कैसे पढ़ना है इस एक्ट को, मैंने आपके लिए सारा काम आसान कर दिया है, नोट्स मैंने आपके लिए बना दिए हैं। तो अगले जो आपके सिक्स वीडियोस हैं उसके अंदर आपको जो भी मैंने पढ़ा है उसके नोट्स साथ साथ हैं, तो वो आपको नोट डाउन करना है और सिर्फ आपको उतना ही रखना है, कोई आपको आईसीआई मॉड्यूल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली आईसीआई मॉड्यूल में कंटेंट तो ठीक है, लेकिन उसका जो अरेंजमेंट है वो काफ़ी पैथेटिक तरीके से किया हुआ है, तो आप खामखा कंफ्यूज हो जाएंगे। जितना भी उसके अंदर पार्ट था वो थॉरली हमने पढ़ के और उसके लिए जितना भी रेलिवेंट मटेरियल था आपके लिए नोट्स बना दिए हैं और आपका काम सारा आसान कर दिया है। तो आपको सिर्फ इसे रिलैक्स होकर अगली छः वीडियोस देखनी है और उसके नोट्स बनाने हैं और उसके बाद जो भी आपके क्वेश्चन हैं आप उसे सॉल्व करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं limited liability partnership act 2008, जिसको हम LLP act 2008 भी कहते हैं। देखिए LLP act 2008 normal partnership से कैसे अलग है। देखिए जब आप नॉर्मल पार्टनरशिप की या ट्रेडिशनल पार्टनरशिप की बात करते हैं, इंडियन partnership act की बात करते हैं, तो उसके अंदर पार्टनर्स और पार्टनरशिप फर्म दोनों को एक ही समझा जाता है। पार्टनरशिप और पार्टनरशिप फर्म को लीगली अलग अलग नहीं माना जाता। अकाउंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अलग चीज़ है, मैं लीगल एस्पेक्ट से बात कर रहा हूँ। लीगल एस्पेक्ट से इंडियन partnership एक्ट के अंदर पार्टनरशिप फर्म और पार्टनर्स दोनों को एक ही माना जाता है और इसी वजह से पार्टनर्स की अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है मतलब कि अगर पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व होती है और उस केस के अंदर पार्टनरशिप फर्म की लायबिलिटीज ज़्यादा है एज कंपेयर टू असेट्स, तो उस केस के अंदर होता क्या है, पार्टनर्स जो हैं उनके पर्सनल असेट्स को सेल किया जाता है to pay off the liabilities of partnership firm, to pay off, sold to pay off partnership liabilities. ठीक है, ये हमारी पार्टनरशिप एक्ट जो है उसका एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। जबकि LLP act 2008 जो है यही एक सबसे बड़ा एडवांटेज प्रोवाइड करता है। इसके अंदर पार्टनर्स और पार्टनरशिप को सेपरेट लीगल एंटिटी माना जाता है। माना जाता है कि पार्टनरशिप जो बनी है वो एक सेपरेट लीगल एंटिटी है और जो भी ट्रांजैक्शन एंटर की जा रही है उसके लिए LLP रिस्पॉन्सिबल है, पार्टनर्स रिस्पॉन्सिबल नहीं है, अनलेस वो फ्रॉडुलेंट नेचर की ना हो। मतलब पार्टनर्स ने अगर इंटेंशनली कुछ ऐसा किया है कि जिससे फ़ायदा उठाया जा सके तो बात अलग है, अदरवाइज जो भी ट्रांजैक्शंस एंटर की जा रही है वो LLP एंटर कर रही है, उसमें पार्टनर्स को किसी भी तरीके से रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाया जा सकता। या मैं बड़े सरल अक्षरों के अंदर बोलूं तो अगर कल दिन डिसोल्यूशन होता है, इंसॉल्वेंसी की पोजीशन आती है, तो सिर्फ LLP के असेट्स को ही सेल किया जाएगा LLP की लायबिलिटीज़ को पे करने के लिए। पार्टनर्स के जो पर्सनल असेट्स हैं उनको टच नहीं किया जा सकता, जो कि partnership act में किया जा सकता था। तो इसीलिए LLP की ज़रूरत पड़ी कि भैया एक partnership act आ रहा है बट वहाँ पार्टनर्स की अनलिमिटेड लायबिलिटी है। अब पार्टनरशिप फर्म ने कुछ डिसीजंस लिए या कुछ लोन वगैरह ले लिए और उसकी वजह से बिजनेस कल दिन नुकसान में आ गया या नहीं चल पाया, तो भैया ये क्या तुम पार्टनर्स के अपने पर्सनल असेट्स बेचना शुरू कर दो। तो उसी की ज़रूरत समझी गई और LLP act draft किया गया। तो मेन पर्पस क्या है वो मैंने आपको यहाँ लिख के दिया है, ये आप नोट करिएगा। In case of LLP, transactions are entered by LLP itself. It has separate legal existence in the eyes of law. Partners are not responsible for transactions entered by LLP unless it is fraudulent in nature. However, in traditional partnership, partners have unlimited liability for transactions entered by partnership firm, as partnership is not considered as separate legal entity. ये लाइन आप कहीं पे भी लिख सकते हैं। ये मेन पर्पस है कि LLP act की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि partnership act के अंदर पार्टनर्स की अनलिमिटेड लायबिलिटी होती थी, जिसकी वजह से बहुत नुकसान होता था। कल दिन पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो गई, उसके असेट सफिशिएंट नहीं है टू पे ऑफ लायबिलिटीज, तो पार्टनर्स के पर्सनल असेट्स बेचे जाते थे। लेकिन LLP ने उस ड्रॉबैक को ओवरकम किया, और कैसे ओवरकम किया कि यहाँ पर LLP को एक सेपरेट लीगल एंटिटी का स्टेटस दिया गया, जिसकी वजह से पार्टनर्स की लिमिटेड लायबिलिटी हो गई। और कल दिन अगर पार्टनरशिप फर्म को डिसॉल्व करना पड़ता है, LLP को डिसॉल्व करना पड़ता है, तो सिर्फ LLP के असेट्स को बेचा जाएगा to pay off the liabilities of business, partners के पर्सनल असेट्स को नहीं बेचा जाएगा। तो सिंपल वर्ड्स में मैंने आपको LLP बता दिया क्या है। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ इतना नोट डाउन करना है और कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए पूरे LLP के अंदर टोटल 81 सेक्शंस हैं और 4 शेड्यूल्स हैं। हमारे सिलेबस में सारा पार्ट नहीं है, बहुत लिमिटेड पार्ट हमारे सिलेबस में, और जो है उसके नोट्स मैं आपको सामने प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये सारा आपको नोट डाउन करना है। अब 4 शेड्यूल्स जो हैं उसमें फर्स्ट शेड्यूल बात करता है राइट्स एंड ड्यूटीज़ की, पार्टनर्स के एज वेल एज LLP के, ठीक है, including where there is no agreement. देखिए जैसे partnership act के अंदर एक पार्टनरशिप डीड होती थी, सेम वे LLP के अंदर भी पार्टनरशिप डीड होती है जिसके अंदर पार्टनर्स अपने mutually rights and duties, profit sharing ratio, कौन कितनी कैपिटल लाएगा, सब कुछ डिसाइड करते हैं। सब कुछ सेम होता है जो partnership act में होता है वही LLP में होता है। यहाँ पे भी पार्टनरशिप डीड बनती है। The only difference is partnership के केस में अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है, उसको सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं माना जाता। LLP के केस में there is a separate legal entity and because of that there is a limited liability. तो फर्स्ट शेड्यूल के अंदर बात की जाती है कि पार्टनर्स के बीच में जो पार्टनरशिप डीड बनी है उसके हिसाब से क्या राइट्स एंड ड्यूटीज़ होंगे, और अगर उन्होंने कोई आपस में कुछ राइट्स एंड ड्यूटीज़ डिफाइन नहीं किए, पार्टनरशिप डीड के अंदर नहीं लिखा हुआ, तो LLP act में जो लिखा हुआ है वो मान लिया जाएगा। सेकेंड शेड्यूल के अंदर बात की गई है कि अगर कोई पार्टनरशिप फर्म LLP में कन्वर्ट होना चाहती है तो उसके लिए क्या पूरा का पूरा प्रोसेस है। ठीक है, सिर्फ आपको इतना ही पता होना चाहिए, प्रोसेस हमारे सिलेबस में नहीं है फिलहाल। थर्ड शेड्यूल के अंदर बात की गई है कि अगर कन्वर्जन है प्राइवेट लिमिटेड का LLP के अंदर तो उसका क्या पूरा का पूरा प्रोसेस होगा। और फोर्थ शेड्यूल के अंदर बात की गई है conversion of unlisted company into LLP। अगर कोई कंपनी है और वो अनलिस्टेड है, पब्लिक तो है बट लिस्टेड नहीं है, अनलिस्टेड है, तो उसको अगर LLP के अंदर कन्वर्ट करना है तो क्या उसका प्रोसेस होगा, that has been discussed in the fourth schedule. तो आपको पता होना चाहिए फर्स्ट शेड्यूल में क्या है, rights and duties of between partners in LLP, including if there is no agreement also, कोई पार्टनरशिप डीड नहीं है तो LLP act क्या कहता है उस केस में, सारी बातें इसमें। जैसे आपने देखा था partnership act में था सेक्शन 13 जिसके अंदर हम बात करते थे कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो इक्वल होनी चाहिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया जाएगा। सेम में सारी बातें हैं फर्स्ट शेड्यूल में। Second schedule conversion of firm into LLP, third schedule conversion of private limited into LLP, और फोर्थ शेड्यूल बात करता है conversion of unlisted company into LLP की। ठीक है, फटाफट एक बार सारा नोट डाउन करिए फास्ट। चलिए अब बात करते हैं अथॉरिटीज़ की। तो LLP के लिए दो अथॉरिटीज़ है, one is ministry of corporate affairs and second is registrar of company, जिसी को हम यहाँ पर रजिस्ट्रार ऑफ LLP के नाम से भी जानते हैं। CG central government has the authorities to frame rules and can amend by notification in official gazette. Central government को अथॉरिटी दी गई है कि वो कभी भी कोई भी रूल ड्राफ्ट कर सकती है और उसे अमेंड कर सकती है एक्ट के अंदर through notification in official gazette. Question आने के चांसेस रेयर है, फिर भी आपको पता होना चाहिए। Major benefits over partnership act, इसके ऊपर वन मार्क का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको क्या लिखना है, बेनिफिट्स ऑफ लिमिटेड लायबिलिटी, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड लायबिलिटी LLP में, with flexibility of agreeing terms and conditions on mutual agreement. इसका मतलब कि पार्टनर्स जो हैं वो आपस में पार्टनरशिप डीड बना सकते हैं। देखिए यही सबसे बड़ा फायदा है कि पार्टनरशिप डीड आपको आपस में जैसी बनानी है वैसी बनाइए, जो मर्जी कैपिटल रखिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल रखिए, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो रखिए, कुछ भी रखिए। इसीलिए लिखा है with the flexibility of agreeing terms and conditions on mutual agreement like partnership. और उसके साथ साथ क्या एडवांटेज दे दिया कि लिमिटेड लायबिलिटी होगी, अनलाइक इंडियन partnership act जहां पर अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। समझ में आई बात? श्योर।
इसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, LLP is hybrid between company and a partnership. 3 number तक का ये क्वेश्चन आपसे आ सकता है, पूछा जा सकता है। या LLP is a alternative corporate vehicle, इसके ऊपर कमेंट करने के लिए। तो देखिए इसमें आपको क्या लिख के आना है। सबसे पहली चीज कि yes, because it's a separate legal entity. Second, separate legal entity है मतलब इसका क्या मतलब है, इसमें आप लिख के आएंगे in the eyes of law partners of LLP and LLP are separate legal entities, all assets and liabilities of LLP belongs to LLP, not to the partners of LLP. जो भी assets and liabilities हैं वो LLP के हैं, उसके partners के नहीं हैं, क्योंकि in the eyes of law दोनों separate legal entities हैं। Second, there is a limited liability. Limited liability का मतलब इसमें लिखेंगे in case of dissolution only assets of LLP will be disposed of to pay off liabilities of LLP. Personal assets cannot be used to pay off LLP liabilities. ये मैं आपको बता चुका हूँ, जस्ट एक्सप्लेनेशन इसलिए दे दी ताकि आपके पास कंटेंट की कमी ना पड़े। और थर्ड जो पॉइंट इसके अंदर मेंशन करके आना है, allows it partners the flexibility of organising their internal structure as partnership. इसका मतलब समझे, partner allows its partner the flexibility of organising their internal structure. इसका मतलब that is to form partnership deed. Partnership deed form की जा सकती है, कोई उस पर रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वो जिस तरीके से चाहें उस तरीके से partnership डीड फॉर्म कर सकते हैं। समझ में आई बात? तो ये मेन तीन पॉइंट्स आपको उसके अंदर मेंशन करके आने हैं कि why it's a hybrid between company and a partnership. देखिए partnership के अंदर मेन फीचर क्या होता है कि partnership डीड बनाई जा सकती है, और कंपनी के अंदर मेन फीचर क्या होता है कि लिमिटेड लायबिलिटी होती है। अब दोनों को मिक्स कर दिया गया LLP के अंदर। यहाँ पे सेपरेट लीगल एंटिटी भी है as well as partnership deed बनाना भी अलाउड है। कंपनी के केस में partnership डीड बनाना अलाउड नहीं है, कोई डीड बनाना अलाउड है? नो। और partnership के केस में किसी भी तरीके की से आप लिमिटेड लायबिलिटी नहीं कर सकते, there will always be unlimited liability because वहां पे सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट नहीं होता। और LLP में यही सबसे बड़ा फायदा है, it's a separate legal entity, it's a has limited liability as well as it allows for the formation of partnership deed. समझ में आ गया पक्का? 3 नंबर का ये क्वेश्चन आ सकता है। LLP is a alternative corporate vehicle that provides benefits of limited liability at low compliance cost. Company बनाने का खर्चा कंपैरेटिवली ज़्यादा है, डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस ज़्यादा है, टाइमिंग ज़्यादा लगता है, लेकिन LLP में खर्चा भी कम है, डॉक्यूमेंटेशन भी कम है और टाइम भी कम लगता है। इसलिए लिखा है बेनिफिट्स ऑफ लिमिटेड लायबिलिटी मिलते हैं लो कंप्लायंस कॉस्ट पे and allows partners to mutually decide terms and conditions like traditional partnership. They can form their own partnership deed like a normal partnership. देखिए क्वेश्चन तो सबसे ज़्यादा चांसेस यहीं तक आने से हैं, सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस पे क्वेश्चन आने के कि आपको पता होना चाहिए कि what is the fundamental difference. ठीक है, फटाफट इसको आप एक बार दोनों स्लाइड्स को फटाफट सारा नोट डाउन कर लीजिए। देखिए लिखना जरूर है अपने हाथ से, नहीं तो आप मेरी मेहनत की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, मैं इतनी बात जानता हूँ। लिखेंगे आपका भी फ़ायदा होगा, आपका रिजल्ट आएगा, और आपका फ़ायदा होगा, आपका रिजल्ट आएगा तो मेरा भी रिजल्ट आएगा, मेरा भी फ़ायदा हो। तो अपने फ़ायदे के लिए नहीं, मेरे फ़ायदे के लिए लिखो, लेकिन सारा नोट डाउन आपको जरूर करना है। ठीक है, thank you. इसके बाद हम बात करेंगे features of LLP incorporation process और एडवांटेजेस ऑफ LLP की। चलिए बात करते हैं फीचर्स ऑफ LLP की। सबसे पहला feature, it's a body corporate, मतलब it has a separate legal entity separate from its partner. All assets and liabilities belongs to the LLP, not to its partner. हम ऑलरेडी देख चुके हैं ये। सेकंड है परपेचुअल सक्सेशन। देखिए परपेचुअल सक्सेशन का मतलब क्या होता है, LLP जो है वो एक लॉ के प्रोसेस से बनती है और लॉ के प्रोसेस से ही उसको खत्म किया जा सकता है। बेसिकली अगर किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है या कोई पार्टनर इंसेन हो जाता है तो उससे LLP खत्म नहीं होती। अनलाइक Partnership जहां पर उसे हमें कंपलसरी डिसॉल्व करना पड़ता है अगर किसी पार्टनर की डेथ या इंसेनिटी हो जाती है। तो देखिए created by the process of law and it can be destroyed by the process of law. Death insanity of its partner does not affect its continuity. ठीक है, सब नोट कर लीजिएगा। Third is mutual agency. Partners of LLP are the agents of LLP only. This is the major point and very very important point. अगर सपोज एक LLP है और उसके अंदर चार पार्टनर्स हैं, P1, P2, P3, P4, तो हर पार्टनर जो है वो सिर्फ LLP का एजेंट है। देखिए Partnership के अंदर क्या होता है कि अगर कोई एक पार्टनर एक्ट कर रहा है तो on behalf of all the four partners वो एक्ट कर रहा है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। अगर कोई पार्टनर एक्ट कर रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ LLP के बिहाफ पे एक्ट कर रहा है, दूसरे पार्टनर्स के बिहाफ पे एक्ट नहीं कर रहा। इसी वजह से यहाँ पर लिमिटेड लायबिलिटी का जो प्रोविजन है वो इनकॉर्पोरेट हो पाता है। देखिए partners of LLP are the agents of LLP only. In other words, partner acts, partners act binds LLP only and not to the other partners directly. जो कोई भी पार्टनर है अगर वो कोई भी एक्ट करता है तो उससे LLP बाउंड है, दूसरे पार्टनर्स बाउंड नहीं है। Very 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 important point जिससे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दोबारा रिपीट कर देता हूं, सपोज एक LLP है, उसमें चार पार्टनर्स हैं, P1, P2, P3, P4। तो अगर P1 ने कोई एक्ट किया तो उसके लिए LLP रिस्पॉन्सिबल है, P2, P3, P4 पे उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। लेकिन अगर ये नॉर्मल पार्टनरशिप होती और P1 ने अगर कोई एक्ट किया होता तो उससे P2, P3, P4 भी बाउंड हो जाते। समझ में आई बात? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसे मार्क कर लेना। उसके बाद है फॉर्मेशन ऑफ एग्रीमेंट। आप यहाँ एग्रीमेंट बना सकते हैं, पार्टनरशिप डीड बना सकते हैं। Agreement between partners under LLP Act 2008 decides their mutual rights and duties. In the absence of agreement, mutual rights and duties shall be governed by the provisions of LLP Act, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था। इसके बाद एक कॉमन सील होती है। बेसिकली LLP चाहे तो अपनी एक कॉमन सील बना सकती है। कॉमन सील बेसिकली एक आप कह सकते हैं uh, जो स्टैम्प होती है वो ऑफिशियल स्टैम्प जिसको आप बोल सकते हैं वो बना सकते हैं। मे हैव, कंपलसरी नहीं है, not mandatory to have common seal. अब अगर कोई ऑफिशियल स्टैम्प है LLP की तो उसे कैसे रखा जाएगा? Shall be under the custody of some responsible official, shall be affixed in the presence of at least two designated partners of LLP। इसका मतलब क्या है कि अगर वो कभी भी अफिक्स की जाती है, मतलब ऑफिशियल स्टैम्प किसी भी एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट के ऊपर लगाई जाती है, तो जब उसे स्टैम्प को लगाया जा रहा है, किसी भी डॉक्यूमेंट के ऊपर अफिक्स किया जा रहा है, तो उस समय कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो हैं वो होने चाहिए। ठीक है, तो होगा क्या उस केस में कॉमन सील लगेगी, this stamp is a common seal, और दो पार्टनर्स जो हैं P1 P2 designated partners, designated partners मतलब जिनको वो अथॉरिटी दी गई है, वो अपने यहाँ पर साइन करेंगे। मतलब ऑप्शन वन तो क्या है, ऑप्शन वन तो ये है कि भैया आप कॉमन सील रखो, तो जो भी डॉक्यूमेंट होगा उसके ऊपर ये कॉमन सील लगाई जाएगी। ठीक है, मतलब ऑफिशियल स्टैम्प जिसको आप बोल सकते हैं वो लगाई जाएगी, और यहाँ पर साइन होगा, साइंड बाय डेजिग्नेटेड पार्टनर्स, और कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो हैं वो उसे साइन करेंगे, तब माना जाएगा। ऑप्शन टू, आप ऑफिशियल स्टैम्प ना रखो, सिर्फ जो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स हैं उनके सिग्नेचर आप मैंडेटरी कर दो कि वो साइन करेंगे, ठीक है, तभी माना जाएगा। तो उस केस में स्टैम्प की ज़रूरत नहीं है। तो अगर कॉमन सील है तो हर ऑफिशियल डॉक्यूमेंट पे, हर डॉक्यूमेंट पे LLP की कॉमन सील लगना ज़रूरी है, जिस पे जिस समय और जब वो सील लग रही है तो उस समय दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स की प्रेजेंस ज़रूरी है। और प्रेजेंस कैसे चेक की जाएगी कि उनके वहाँ पर उसके ऊपर साइन होंगे। सपोज कॉमन सील लगी हुई है और पार्टनर्स के साइन नहीं है, इसका मतलब उस टाइम पर वो अवेलेबल नहीं थे, और अवेलेबल नहीं थे मतलब वो कॉमन सील जो है उसकी कोई रेलिवेंसी नहीं रह जाती। तो मोटी मोटी बातें, कॉमन सील क्या मैंडेटरी है? जी नहीं। है तो कोई दिक्कत है? नहीं जी। किसके पास होनी चाहिए? Shall be in the custody of some responsible official. वो कोई पार्टनर भी हो सकता है, कोई मैनेजर भी हो सकता है, लेकिन जब भी उसे फिक्स किया जाएगा, किसी भी डॉक्यूमेंट पे लगाया जाएगा, तो कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स LLP के वहाँ होने चाहिए। और वो कैसे पता लगेगा कि वो थे या नहीं? वो उसको साइन करेंगे ऑफिशियल सील के नीचे। समझ में आया? वैसे बेटर तो ये होता है कि कॉमन सील हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है, बाकी नहीं है तो कंपलसरी भी नहीं है। नेक्स्ट LLP, इसके बारे में आपको सब पता है। लिमिटेड लायबिलिटी इसका पता ही है, since every partner is agent of LLP only, वो सिर्फ एजेंट है, not of other partners, therefore liability of partners will be limited to their agreed contribution. वो अनलिमिटेड लायबिलिटी नहीं है, उनके पर्सनल असेट्स को टच नहीं किया जाएगा। और इसका एक रीज़न अभी हमने पहले भी देखा था म्यूचुअल एजेंसी का, कि म्यूचुअल एजेंसी में क्या है, पार्टनर जो है वो सिर्फ LLP का एजेंट है, उसके एक्ट से दूसरे पार्टनर्स रिस्पॉन्सिबल या लायबल नहीं होते। फिर management of business, partners of LLP are entitled to manage the business, only designated partners are responsible for legal compliances. Legal compliances के लिए जिन पार्टनर्स को डेजिग्नेट किया गया, अथॉरिटी दी गई है, वो ही सिर्फ उस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। समझ में आई बात? श्योर। इसके बाद आता है minimum and maximum number of partners, तो कम से कम दो होंगे एज डेजिग्नेटेड पार्टनर्स, जिन पे लीगल कंप्लायंसेस की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी बिजनेस चलाने की, और उनमें से कम से कम एक रेजिडेंट होना चाहिए इंडिया का, दोनों नॉन रेजिडेंट नहीं हो सकते। हाँ, एक रेजिडेंट है एक नॉन रेजिडेंट है, चलेगा। और मैक्सिमम के ऊपर किसी भी प्रकार की कोई लिमिट नहीं है। तो ये ब्रॉड एट फीचर्स हैं जो आपको करने हैं, और जितना कंटेंट कराया है इतना ही आपको करना है, और ऐसे ही आपको एग्जाम में लिख के आना है। It's more than sufficient. समझ में आई बात? तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी बातें समझ में आ गई। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक अपना करते हैं। Thank you so much. चलिए अब कुछ स्पेशल पॉइंट्स की बात करते हैं। कुछ भी इस पे नया नहीं है, लेकिन आपको थोड़ी सी जानकारी होगी, अपने हाथ से लिखा होगा तो ज़्यादा अच्छा है। सबसे पहले, while forming the LLP, intention should be to share profits from lawful business. It cannot be formed for charitable or non-economic purpose. Same partnership में जो था कि intention should be to share the profits. अगर आप NPO form करना चाहते हैं तो आप उसे partnership as well as LLP form में भी उसे आप रजिस्टर नहीं कर सकते। Central government has the power to investigation by appointment of competent authority. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि LLP में कुछ ही तरह की कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी चल रही है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वो इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर कर सकती है किसी भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से।
जो भी मर्जर होगा, एमलगमेशन होगा या कन्वर्जन होगा LLP का, वो सारा LLP act के प्रोविजंस के हिसाब से होगा, ठीक है। उसके बाद foreign LLP is LLP incorporated outside India which established place of business within India. ये फॉरेन LLP आपसे पूछा जा सकता है क्या होता है। कोई भी ऐसी LLP जो कि इनकॉर्पोरेट तो हुई है, रजिस्टर तो हुई है, बट वो आउटसाइड इंडिया रजिस्टर हुई है, लेकिन उसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया के अंदर है, तो हम उसको फॉरेन LLP मानेंगे। और ये जो है पार्टनर बन सकती है इंडियन LLP के अंदर। मतलब सपोज इंडिया में एक LLP बनी, ठीक है, और उसमें तीन पार्टनर्स हैं, P1, P2 और ये जो तीसरा पार्टनर है ये एक फॉरेन LLP है। और इस फॉरेन LLP जो है ये यूके में रजिस्टर है, जिसका प्लेस ऑफ बिजनेस जो है वो इंडिया के अंदर है। तो एक LLP दूसरी LLP के अंदर पार्टनर बन सकती है, पहली चीज। और दूसरी चीज, it can be foreign LLP also. और फॉरेन LLP क्या होता है, जो कि आउटसाइड इंडिया इनकॉर्पोरेटेड है, लेकिन उसका प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ है, विद इन इंडिया। समझ में आई बात? जरूरी नहीं कि LLP के जो पार्टनर्स हैं वो ह्यूमन बींग्स ही होंगे, ये मैं आपको बता दूं। देखिए, पार्टनरशिप के अंदर बड़े ध्यान से समझिएगा, पार्टनरशिप के अंदर भी और LLP के अंदर भी ज़रूरी नहीं है कि जो पार्टनर्स हैं वो सिर्फ फिजिकल पर्सन ही होंगे, वो ह्यूमन बीइंग ही होंगे। इसमें कोई फॉरेन LLP, कोई कंपनी, ये भी जो है, कोई भी एक बॉडी कॉर्पोरेट जो है वो भी पार्टनर हो सकती है। समझ में आई बात? श्योर। क्यों? देखिए डेफिनेशन याद करिए क्या लिखा हुआ है, it is relation between, relationship between two और मोर पर्सन्स, यस और नो। और वो जो पर्सन्स हैं that can be the natural person और that can be the artificial person. वो नेचुरल पर्सन भी हो सकते हैं और वो आर्टिफिशियल पर्सन भी हो सकते हैं। और आर्टिफिशियल पर्सन में कौन-कौन आता है? It can be LLP और it can be company. Partnership जो है, जो नॉर्मल पार्टनरशिप है, ट्रेडिशनल पार्टनरशिप, वो आर्टिफिशियल पर्सन भी नहीं होती। मतलब समझे आप, मैं एलेबोरेट करके समझाता हूँ। सपोज एक पार्टनरशिप है ABC, ठीक है, एक LLP है XYZ, ठीक है, और एक कंपनी है MNP। ये आर्टिफिशियल पर्सन नहीं है। क्यों? क्योंकि ये सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है। ये आर्टिफिशियल पर्सन है, ये आर्टिफिशियल पर्सन है। तो LLP और कंपनी जो है, LLP और कंपनी जो है वो किसी भी पार्टनरशिप में या LLP में पार्टनर हो सकते हैं। ठीक है, किसी भी partnership में या किसी भी LLP के अंदर एक LLP और एक कंपनी जो है वो पार्टनर हो सकती है। क्यों? क्योंकि वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? पक्का? श्योर। बट partnership क्योंकि वो आर्टिफिशियल पर्सन नहीं है, क्यों? क्योंकि not a separate legal entity, वो एक सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है, तो इस वजह से वो किसी भी partnership फर्म में या LLP में पार्टनर नहीं हो सकती। देखिए और सिंपल फॉर्म में लिख दिया मैंने, partnership can not be a partner और share holder in any partnership, LLP और company because it is not a separate legal entity. However LLP and company, LLP और company can be a partner or shareholder in any partnership, LLP or company because it is separate legal entity या आपका ये आर्टिफिशियल पर्सन। अब समझ में आ गया? इससे आसान आपको कुछ नहीं मिल सकता। समझ में आया? श्योर। तो foreign LLPs, LLP incorporate outside India which establish place of business within India, और ये एक इंडियन LLP के अंदर पार्टनर बन सकती है। समझ में आया? और इसी से मिलता जुलता एक हमने काफ़ी अच्छा पॉइंट डिस्कस कर लिया जिस पे क्वेश्चन आ सकता है। डॉक्यूमेंट्स फाइलिंग जो भी होगी LLP की वो सारी कंप्यूटराइज्ड होगी। किस वेबसाइट पे होगी? www.mca.gov.in पे, और ऑथेंटिकेट करेंगे बाय अ पार्टनर और designated partner of LLP by the use of electronic और डिजिटल सिग्नेचर से, क्योंकि सारा इलेक्ट्रॉनिक है तो ऑब्वियसली फिजिकल सिग्नेचर नहीं हो सकते, उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल सिग्नेचर किए जाते हैं। ठीक है, तो ये थे स्पेशल पॉइंट्स कुछ, जिसमें ये पॉइंट बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट और रेलिवेंट पॉइंट है। Thank you so much. अब बात करते हैं बेटा एडवांटेजेस क्या हैं LLP फॉर्म के। तो सबसे पहला एडवांटेज तो है easy to form, legal compliances बहुत कम है as compare to formation of company, limited liability है जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, एज it is copy कर लीजिएगा। एग्रीमेंट होता है एक पार्टनर्स के बीच में, हम ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, कॉपी कर लीजिएगा। और डिसोल्यूशन प्रोसेस बहुत आसान है, कंपनी के केस में डिसोल्यूशन प्रोसेस बहुत लंबा होता है, एनसीएलटी में जाना पड़ता है, लेकिन यहाँ कंपैरेटिवली बहुत कम लीगल कंप्लायंसेस हैं, few legal compliances as against liquidation process of company. तो these are some advantages of LLP form. ठीक है, फटाफट कर लीजिए। ये दो पॉइंट जो हैं इसका कंटेंट हमने ऑलरेडी कर लिया है, एग्रीमेंट वाला लिमिटेड लायबिलिटी का ये रहा, ठीक है, और फॉर्मेशन ऑफ एग्रीमेंट जो है ये आप यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा, एग्रीमेंट ऑफ पार्टनर ये वाला पॉइंट और ये लिमिटेड लायबिलिटी, ये आपको वहाँ पर कॉपी करना है। ठीक है, चलिए अब इसके बाद करते हैं इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस।
चलिए अब हम बात करने जा रहे हैं इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस ऑफ LLP की, जो कि आपसे एग्जाम में 5 मार्क्स तक पूछा जा सकता है, 5 टू 7 मार्क्स में, बड़े ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला स्टेप होता है deciding partners and designated partners. आप सोच रहे होंगे पार्टनर्स और डेजिग्नेटेड पार्टनर्स में क्या डिफरेंस होता है। देखिए, फंडामेंटल डिफरेंस ये होता है कि जो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स हैं उसके पास कंपैरेटिवली ज़्यादा राइट्स होते हैं डिसीजंस लेने के, और डेजिग्नेटेड पार्टनर्स जो होते हैं वो साइनिंग अथॉरिटीज़ होती हैं। सपोज अब एक LLP है, उसके अंदर 20 पार्टनर्स हैं, तो 20 के 20 पार्टनर्स के चेकबुक पे तो साइन करवाए नहीं जाएंगे। अगर कोई LLP को चेक इशू करना है तो क्या उस पर 20 के 20 पार्टनर्स के साइन होंगे? तो इन 20 पार्टनर्स में से किसी दो को या तीन पार्टनर्स को डेजिग्नेटेड पार्टनर बना दिया जाता है कि आप साइनिंग अथॉरिटी हैं, आप तीनों के साइन होंगे तो वो चेक क्लियर मान लिया जाएगा। तो डेजिग्नेट, जैसे कंपनी के केस में डायरेक्टर्स होते हैं जिनके पास पावर्स होती है to take the various decisions, same way LLP के केस में डेजिग्नेटेड पार्टनर्स होते हैं जिन पे कंपैरेटिवली ज़्यादा राइट्स होते हैं टू टेक द डिसीजंस। बस इतना सा डिफरेंस है। तो बेसिकली सबसे पहले आपको डिसाइड करने हैं पार्टनर्स और डेजिग्नेटेड पार्टनर। कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर्स होने चाहिए, one of whom shall be resident of India, ये हमने देख लिया है। Person appointed as designated partners, उनके पास एक तो होना चाहिए designated partner identification number, DPIN बोलते हैं, जो कि ministry of corporate affairs issue करती है, और एक होना चाहिए डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट। इसको लेने का क्या प्रोसेस है वो हमारे अभी सिलेबस का पार्ट नहीं है। अभी हमें सिर्फ देखना है LLP कैसे बनेगी। तो LLP के लिए सबसे पहले पार्टनर डिसाइड करना है, डेजिग्नेटेड पार्टनर, कम से कम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर जिसमें से एक रेजिडेंट होना चाहिए, और जो भी डेजिग्नेटेड पार्टनर हो पॉइंट होगा उसके पास क्या होना चाहिए, designated partner identification number DPIN और डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट, जो भी कौन इशू करता है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। फिर सेकंड स्टेप होता है नेम अवेलेबिलिटी चेक करना। जो भी आप अपने LLP का नाम रखना चाहते हैं, क्या वो नाम अवेलेबल है, कहीं वो नाम ऑलरेडी किसी ने ले तो नहीं लिया। तो आप जो है चेक करते हैं अवेलेबिलिटी ऑफ नेम। छः नेम्स की चॉइसेस आप दे सकते हैं in order of your preference. First नाम हमें ये रखना है, अगर ये ना हो तो सेकंड दे दीजिए, सेकंड ना हो तो थर्ड दे दीजिए, थर्ड ना हो तो फोर्थ दे दीजिए। इस तरीके से जो है वो नेम अवेलेबिलिटी चेक की जाती है। इसके लिए एप्लीकेंट को फाइल करना पड़ता है ई फॉर्म 1, ये आपको याद रखना है, for ascertaining the availability and reservation of the name of a LLP business. ये सबसे फेयर मोस्ट स्टेप है, मतलब नाम ही नहीं होगा LLP का तो आप आगे कैसे बढ़ पाएंगे। तो ई फॉर्म 1 में आप छः नाम अपनी प्रायोरिटी में रख के देते हैं। कोशिश होती है फर्स्ट नाम मिल जाए, नहीं तो सेकंड, नहीं तो थर्ड, नहीं तो फोर्थ, नहीं तो फिफ्थ, नहीं तो सिक्स्थ। और ऑब्वियसली इसके लिए आपको एक प्रिस्क्राइब फीस भी देनी पड़ती है, ठीक है।
ये बेशक इसके आगे लिख दीजिए विद प्रिस्क्राइब्ड फीस, नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा, बट लिख देंगे तो ठीक है, ठीक है। उसके बाद थर्ड स्टेप होता है LLP एग्रीमेंट ड्राफ्ट करना। ये आपसे कंपोनेंट अलग से भी पूछे जा सकते हैं। एग्रीमेंट में क्या-क्या होना चाहिए, LLP का नाम, देखिए नाम का अप्रूवल यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद LLP एग्रीमेंट बनेगा जिसपे नेम ऑफ LLP होगा, एड्रेस पार्टनर्स का, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स का, किस तरीके से वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, क्या प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, उनका रेमुनरेशन क्या है, राइट्स एंड ड्यूटीज़, बिजनेस क्या होगा, रूल्स क्या है LLP के, details of registration office in India to which all the communications will be made and received. Suppose LLP की 10 ब्रांचेज हैं तो कोई ना कोई तो एक हेड ऑफिस होगा ना, ये थोड़ा ना कोई भी डॉक्यूमेंट 10 की 10 ब्रांचेस पे भेजा जाएगा। तो एक हेड ऑफिस होता है जहाँ पर सारे के सारे कम्युनिकेशन मतलब ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स भेजे जाएंगे या वहीं से आप रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। तो first is deciding partner and designated partner, second is name availability, third is drafting the LLP agreement जिसमें ये सब चीज़ें होनी चाहिए। ये लास्ट टाइम समझ में आ गई। एक रजिस्टर्ड ऑफिस की डिटेल देनी होगी जहां पर कोई भी कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन का मतलब है डॉक्यूमेंट्स, अगर किसी को भी कोई डॉक्यूमेंट भेजना है तो वो इसी एड्रेस पे भेजेगा और मान लिया जाएगा कि LLP को उस डॉक्यूमेंट, उस एड्रेस पे वो डॉक्यूमेंट मिल गया, उसे नंबर ऑफ ब्रांचेस पे उसके भेजने की ज़रूरत नहीं है। या LLP भी अगर कोई डॉक्यूमेंट भेजेगी तो वो अपने रजिस्टर्ड ऑफिस के एड्रेस से ही भेजेगी, ठीक है। फिर इसके बाद ई फॉर्म 2 एंड ई फॉर्म 3 भरा जाता है। ई फॉर्म 2 में क्या डिटेल्स हो-, देनी होती हैं कि LLP propose to be incorporated, उसका क्या नाम है, पार्टनर्स डेजिग्नेटेड जो अप्रूवल ऑलरेडी आ चुका है, पार्टनर्स डेजिग्नेटेड पार्टनर की डिटेल्स होती हैं ई फॉर्म 2 में, और कंसेंट लेटर, ये इंपॉर्टेंट है, मीन एफिडेविट लेना पड़ता है पार्टनर से या डेजिग्नेटेड पार्टनर से कि LLP बनने के बाद वो एग्री करते हैं कि वो उस LLP के पार्टनर या डेजिग्नेटेड पार्टनर बनने के लिए तैयार है, ठीक है। इसके बाद ई फॉर्म 3 जाता है जिसके अंदर जो अपने LLP एग्रीमेंट बनाया है वो भेजना होता है। Filing of E form 3 containing LLP agreement within 30 days of incorporation of LLP, ठीक है। इसके बाद फिफ्थ आता है जो रजिस्ट्रार है LLP का will issue the certificate of incorporation along with the LLPIN, that is limited liability partnership identification number. ये एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन होता है हर LLP का, जिससे उसका स्टेटस पता लगता है कि वो कहाँ पर, ये बेसिकली मिनिस्ट्री जो है कॉर्पोरेट अफेयर्स की अपने पास सारे डिटेल्स मेंटेन करती है और हर LLP को एक यूनिक LLPIN दिया जाता है जिससे उसकी आइडेंटिफिकेशन की जाती है। जैसे एक सिंपल सी बात है, हर पर्सन का एक नाम होता है, ठीक है, या हमारा आधार कार्ड है बेसिकली, जैसे हर किसी का इंडिविजुअल, सेम वे LLP के लिए क्या है LLPIN। समझ में आ गया।
After satisfying that all the legal formalities required have been completed. जब LLP जो है का रजिस्ट्रार है वो देख लेता है कि जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ थी वो सारी की सारी पूरी हो चुकी हैं, तो वो एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू करता है, LLP इशू करता है, जो कि एक कॉन्क्लूसिव एविडेंस है कि LLP बन चुकी है और मान लिया जाता है कि उस दिन से LLP एग्जिस्टेंस में आ गई। तो बेसिकली इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस में क्या-क्या है, पहले पार्टनर और डेजिग्नेटेड पार्टनर डिसाइड करने हैं, फिर नेमेबिलिटी चेक करनी है, फिर LLP एग्रीमेंट बनाना है, फिर ई फॉर्म 2 और ई फॉर्म 3 जाएगा जिसके अंदर कुछ सर्टेन डिटेल्स होंगी, और उसके बाद जब सारी लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी हो जाएंगी तो LLP का जो रजिस्ट्रार है वो एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू करेगा और उस सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के साथ एक LLPIN होगा जो कि यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है for any LLP. So this is the incorporation process of LLP, very very important, same as it is copy paste करके आना है, कुछ भी प्लस माइनस आपको इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, सारी मेहनत हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है जी। अब इसके बाद आपका है difference between LLP and partnership and LLP and company, जिसके लिए आप पीडीएफ या अपना मॉड्यूल जो है वो रेफर कर सकते हैं। सेम है एकदम, कोई उसमें, अ, प्लस माइनस नहीं, आप मॉड्यूल से इसे रेफर कर सकते हैं। LLP and partnership और LLP एंड कंपनी के बीच में डिफरेंस, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये LLP act जो है समाप्त होता है। Thank you. इसके आप बहुत अच्छे से नोट्स बना लीजिए और जितना आपको करवाए इससे ज़्यादा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। Partners and their relations, eligibility to be partners, section 22 of LLP Act 2008 क्या कहता है? On the incorporation of LLP, the person who subscribed their names to the incorporation document. देखिए, जब LLP फॉर्म होती है, इनकॉर्पोरेशन का जो डॉक्यूमेंट होता है जो आप रजिस्ट्रार पे फाइल करते हैं, उस पे जिन जिन पर्सन्स का नाम मेंशन किया जाता है एज ए सब्सक्राइबर, वो सारे के सारे आफ्टर इनकॉर्पोरेशन जो है पार्टनर बनते हैं, या कोई भी अदर पर्सन में become a partner of LLP by and in accordance with the LLP agreement. तो मेन तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को साइन करता है वो जैसे ही इनकॉर्पोरेट हो जाती है LLP, वो उसका पार्टनर बन जाता है। नेक्स्ट है रिलेशनशिप ऑफ पार्टनर्स। तो देखिए, बड़ी सिंपल सी तीन चीज़ें इसमें ध्यान रखनी है जो आपको यहाँ पे दी है मैंने, कि जो भी राइट्स एंड ड्यूटीज होंगे किसके, पार्टनर्स ऑफ LLP के, that will be as per the LLP agreement. और अगर उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी चेंज होता है तो वो चेंज रजिस्ट्रार के पास फाइल करना है विद इन अ प्रिस्क्राइब्ड मैनर। और अगर किसी प्रकार से कोई राइट एंड ड्यूटी एग्रीमेंट में स्पेसिफाई नहीं है जिसको लेके कोई कॉन्ट्रडिक्शन आता है, तो that shall be determined by the provisions contained in first schedule. जो फर्स्ट शेड्यूल है LLP Act का, उसमें जो प्रोविजंस कंटेन्ड है उसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे। समझ में आई बात? Thereafter cessation of partnership interest. देखिए जैसे एक नॉर्मल पार्टनरशिप में रिटायरमेंट होता है, सेम वे LLP के अंदर पार्टनर चाहे तो LLP को छोड़ सकता है। कैसे? A partner may cease to be a partner in LLP either as per agreement, कि सपोज कुछ एग्रीमेंट में स्पेसिफाइड था उस हिसाब से, या कभी भी by giving a notice of not less than 30 days, कम से कम 30 दिन का नोटिस देके वो कभी भी LLP को छोड़ सकता है। ठीक है, ये तो हो गया आपका फर्स्ट पॉइंट। इसके बाद second, a person shall cease to be a partner of LLP. कोई व्यक्ति सीज मतलब क्या होता है, टू स्टॉप, मतलब LLP का पार्टनर नहीं होगा। कब से? ऑन his death और डिसोल्यूशन ऑफ LLP, या तो उस व्यक्ति की डेथ हो जाती है, LLP का डिसोल्यूशन हो जाता है, या declared to be of unsound mind by a competent court और has applied to be adjudicated as an insolvent और डिक्लेयर्ड एज एन इंसॉल्वेंट। मतलब पहली चीज या तो डेथ हो जाए या डिसोल्यूशन हो जाए LLP का, या वो डिक्लेयर हो जाए अनसाउंड माइंड का, या अगर वो कोर्ट में अप्लाई कर देता है, डिक्लेयर हो ये जरूरी नहीं है, applied to be adjudged as an insolvent, वो कोर्ट में अप्लाई कर देता है कि भैया मुझको इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया जाए, तो उसी दिन से वो LLP का पार्टनर नहीं है। This is something very important that can be asked in the exam, बड़े ध्यान से देखिए, ठीक है। Where a person has ceased to be a partner of LLP, मतलब कोई पर्सन जो पहले पार्टनर था लेकिन अब पार्टनर नहीं है, जिसको अब हम फॉर्मर पार्टनर बोलेंगे। फॉर्मर पार्टनर मतलब जो पहले LLP का पार्टनर था लेकिन अब नहीं है। The former partner is to be regarded as still being a partner of LLP. Former partner को भी LLP का पार्टनर माना जाएगा अनलेस, जब तक the person has noticed that the former partner has ceased to be a partner of LLP. जो व्यक्ति डील कर रहा है अगर उसके पास ये नोटिस नहीं है कि फलाना व्यक्ति अब पार्टनर नहीं है, मतलब सर ये तो कुछ ज़्यादा नहीं नहीं हो गया, ध्यान से समझो। सपोज ए बी सी तीन पार्टनर थे LLP के, ए जो है अब पार्टनर नहीं है, मिस्टर डी जो कि रेगुलर कॉन्ट्रैक्ट करते रहते हैं LLP के साथ, उनको नहीं पता कि अब ए ने पार्टनरशिप से रिजाइन कर दिया है, अब वो पार्टनर नहीं है।
तो अगर डी को ये बात नहीं पता तो यही माना जाएगा from D's point of view कि ए जो है अभी भी पार्टनर है। The person has notice that the former partner has ceased to be a partner of LLP और notice that the former partner has ceased to be a partner of LLP has been delivered to the registrar. मतलब जब तक उसका नोटिस कि वो अब पार्टनर नहीं है, उस चीज का नोटिस आप रजिस्ट्रार को डिलीवर नहीं कर देते कि हाँ भैया अब ये फलाना पार्टनर जो है हमारी LLP से रिटायर हो चुका है, अब ये पार्टनर नहीं है। समझ में आई बात? तो याद रखना फॉर्मर पार्टनर को भी पार्टनर माना जाएगा अगर उसका नोटिस रजिस्ट्रार के पास नहीं पहुंचा कि वो अब पार्टनर नहीं है, या the person has notice that the former partner has ceased to be a partner of LLP, या जो व्यक्ति उसके साथ डील कर रहा है LLP के साथ उसके पास ये नोटिस होना चाहिए कि अब मिस्टर ए जो है वो पार्टनर नहीं है। देखिए कायदे से क्या होता है प्रैक्टिकली, जैसे ही अगर कोई पार्टनर LLP से रिटायर होता है उसी समय रजिस्ट्रार को नोटिस दे देना चाहिए, क्योंकि रजिस्ट्रार को नोटिस पहुंच गया तो इट इज सेल्फ सफिशिएंट। देखिए यहाँ पे भी और लिखा हुआ है ना कि ये मान लिया जाएगा कि अब जो फॉर्मर पार्टनर है वो पार्टनर नहीं है, ठीक है। उसके बाद on cessation of partner from the LLP, the former partner is not discharged from any obligation which he incurred while being a partner. As a partner अगर उसने कुछ ऑब्लिगेशंस इनकर की थी तो उसके लिए वो लायबल रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट, फॉर्मर पार्टनर और a person entitled to his share from the LLP. जो फॉर्मर पार्टनर है वो LLP से क्या लेने का हकदार है, जितना उसने अमाउंट ऑफ कैपिटल कंट्रीब्यूट किया था। His right to share in the accumulated profits of the LLP after the deduction of accumulated loss. तो जैसे आप नॉर्मल पार्टनरशिप में करते हैं, पार्टनर जब रिटायर होता है उसको जितना कैपिटल है और जो भी रिवैल्यूएशन के प्रॉफिट्स आते हैं और जो भी आपका एक्युमुलेटेड प्रॉफिट्स होते हैं जैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, सेम वे ट्रीटमेंट होगा, ठीक है। उसके बाद after cessation former partner has no right to interfere in the management of LLP. कोई राइट नहीं है उसके पास LLP की मैनेजमेंट में इंटरफेयर करने का। तो ये तीन पॉइंट्स आप लिख लीजिए और जितना येलो अंडरलाइन किया है ये आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। फटाफट पहले यहाँ तक करिए, बाकी बातें बाद में। Registration of changes in partners, बड़े ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। अगर पार्टनर जो LLP में पार्टनर है उसका नाम चेंज होता है या एड्रेस चेंज होता है तो उसके बारे में उसे LLP को विद इन 15 डेज इन्फॉर्म करना है। Every partner shall inform the LLP of any change in his name or address within 15 days of such change. और अगर वो ऐसा नहीं करता है तो पार्टनर पे पेनल्टी लग सकती है मिनिमम 2000 रुपये की और मैक्सिमम 25,000 रुपये की।
उसके बाद L LLP shall where a person becomes or ceases to be a partner file a notice with the registrar within 30 days from the date he becomes or ceases to be a partner. अगर कोई नया व्यक्ति LLP में पार्टनर बनता है या कोई एग्जिस्टिंग पार्टनर LLP छोड़ के जाता है तो उसकी इंफॉर्मेशन LLP को रजिस्ट्रार को देनी पड़ेगी within 30 days. Where there is any change in the name of address of the partners, file a notice with the registrar within 30 days of such change. और अगर पार्टनर ने LLP को इन्फॉर्म किया है कि उसका नाम या एड्रेस चेंज हुआ है तो LLP आगे उस इंफॉर्मेशन को फॉरवर्ड करेगी किसको? रजिस्ट्रार को। कितने दिनों में? Within 30 days of such change. समझ में आई बात? तो partner will inform to LLP and LLP will inform to the registrar. समझ में आई बात? और अगर LLP ये करने में फेल होती है तो उस पर भी पेनल्टी है कम से कम 2000 की और मैक्सिमम 25,000 की। समझ में आई बात? श्योर। यहाँ पर सेकंड पॉइंट से लिंक एक सिक्स पॉइंट है, पहले इसे देखिए। Any person who ceases to be a partner of LLP, अगर कोई व्यक्ति अब LLP में पार्टनर नहीं है, may himself file with the registrar the notice referred if he has reasonable cause to believe that LLP may not file the notice with the registrar. अगर कोई व्यक्ति LLP छोड़ के जाता है तो उसे नोटिस देना है LLP को, LLP को देना है रजिस्ट्रार को। लेकिन अगर उस व्यक्ति को, उस फॉर्मर पार्टनर को ये लगता है कि LLP जो है रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म नहीं करेगी because of X Y Z reason, तो वो खुद भी जाके रजिस्ट्रार को सीधे इन्फॉर्म कर सकता है इन अ प्रिस्क्राइब्ड मैनर। लेकिन जो रजिस्ट्रार है फिर वो एक बार LLP से कंफर्मेशन लेगा कि क्या सही में ये पार्टनर जो है LLP छोड़ के जा चुके हैं, और अगर LLP reply नहीं करता है विद इन 15 डेज तो registrar shall register the notice made by a person ceasing to be a partner under this section. तो उस केस के अंदर जो रजिस्ट्रार है वो ये मान लेगा अगर LLP का रिप्लाई नहीं आया 15 दिन में कि सही में वो पार्टनर जो है LLP को छोड़ चुका है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से रिपीट कर रहा हूं, दोबारा से सुनिए। अगर कोई पार्टनर LLP छोड़ता है तो उसका नोटिस LLP रजिस्ट्रार को देगी 30 दिनों में, और अगर पार्टनर पे रिजनेबल ग्राउंड है कि LLP में not inform तो रजिस्ट्रार खुद जाके नोटिस दे देगा रजिस्ट्रार को, और उस केस में registrar shall obtain a confirmation लेगा वो किससे? LLP से। LLP को जवाब देना है विद इन 15 डेज, और LLP ने अगर 15 दिनों में जवाब नहीं दिया तो रजिस्ट्रार मान लेगा कि हाँ सही में वो व्यक्ति LLP छोड़ चुका है। देखिए रजिस्ट्रार पे नोटिस होना जरूरी है, अदरवाइज हमने अभी पीछे पढ़ा कि अगर आपने रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म नहीं किया तो उस केस के अंदर जो फॉर्मर पार्टनर है he will continue to be liable for the contract. Yes और नो?
A notice filed with the registrar under this shall be in such form as may be prescribed, signed by the designated partner. Designated partner के उस पर साइन होने बहुत जरूरी हैं। और if it relates to the incoming partner, अगर कोई नया पार्टनर एडमिट हो रहा है उससे रिलेटेड है, shall contain a statement by such partner that he consents to becoming a partner. तो जब आप नोटिस रजिस्ट्रार पे फाइल करेंगे तो इन अ प्रिस्क्राइब मैनर होना चाहिए। मेन चीज it should be signed by the designated partner, और अगर वो इनकमिंग पार्टनर से रिलेटेड है तो उसका कंसेंट लेटर भी हमें साथ में फाइल करना है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इस पे क्वेश्चन आने के पूरे चांसेस हैं। किसी भी तरीके से इसको बड़े अच्छे से प्रिपेयर करिए फास्ट। चलिए आगे बात करते हैं बच्चों, होल्डिंग आउट। ये सेम है जो आपने partnership में पढ़ा है, एकदम कुछ भी इसमें डिफरेंट नहीं है, बेशक वही डेफिनेशन आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं। इसके बाद आगे, if the name of deceased partner of LLP continue to be a part of LLP's name, suppose एक LLP है जिसका नाम है A B C LLP, ये तीन पार्टनर थे ए बी और सी, ए की डेथ हो गई और ए की डेथ के बाद भी LLP के नाम में ए का नाम है। If the name of deceased partner of LLP continue be to be a part of LLP's name, it will not make the legal representative or his state liable for any act of LLP done after his death. तो अगर कल दिन ये LLP कोई एक्ट करती है तो उसके लिए मिस्टर ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव को या मिस्टर ए की जो स्टेट है उसको आप लायबल नहीं बना सकते, just because of the fact कि LLP का जो नाम है उसके अंदर डिजीज्ड पार्टनर का नाम अभी भी चल रहा है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद अगर पार्टनर्स ऑफ LLP कोई भी ऐसा एक्ट करते हैं with the intention to defraud the creditors of LLP, तो उस केस में जो पार्टनर्स हैं LLP के उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी और उन पे पेनल्टी भी लगेगी पचास हजार रुपए की कम से कम और मैक्सिमम पचास लाख की, और जेल हो सकती है दो साल तक की। समझ में आई बात? और देखिए ये तो पार्टनर्स की लायबिलिटी है, यही सेम लायबिलिटी LLP की भी होगी। However in case any such act is carried out by a partner, the LLP is liable to the same extent. LLP भी लायबल है, एक पार्टनर्स की लायबिलिटी और एक LLP की अलग। As the partner unless it is established by the LLP that such act was without the knowledge or the authority of the LLP. हाँ, अगर ये प्रूव हो जाता है कि पार्टनर ने कोई एक्ट किया जो कि उसकी अथॉरिटी से बाहर था या जिसकी नॉलेज LLP को नहीं थी, तो फिर LLP की लायबिलिटी नहीं होगी, उस केस में सिर्फ पार्टनर की लायबिलिटी रहेगी। समझ में आई बात? ये हमने कवर कर लिया है। इसके बाद where a LLP or any partner or designated partner or employee of such LLP has conducted the affairs of LLP in a fraudulent manner.
सर ये तो हमने अभी पढ़ा है कि पार्टनर ने कुछ फ्रॉड किया, तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, LLP कोई पार्टनर या उसका कोई एम्प्लॉय कोई भी ऐसा काम करता है फ्रॉडुलेंट मैनर में, स्कोप वाइडर है, वहां सिर्फ पार्टनर की बात की गई थी। They shall be liable to pay compensation to any person who has suffered any loss or damage by the reason of such conduct. तो उनको जो है कंपनसेशन पे करना पड़ेगा जिसको भी नुकसान हुआ उनके कंडक्ट की वजह से। However, LLP shall not be liable if any such partner or designated partner employee has acted fraudulently without knowledge of the LLP. तो वही लाइन यहाँ पर कि LLP liable नहीं होगी अगर पार्टनर या एम्प्लॉय ने वो एक्ट फ्रॉडेंटली किया है और अपनी अथॉरिटी से बाहर जाकर किया है। पेनल्टी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है उसके ऊपर। इसके बाद आता है विसल ब्लोइंग। विसल ब्लोइंग क्या है? अगर कोई पार्टनर LLP की कोई इन्वेस्टिगेशन में हेल्प करता है या LLP में कोई ऐसा मेजर फ्रॉड है उसको पकड़वाने में कोई पार्टनर हेल्प करता है, तो बेसिकली उस पार्टनर को जो है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलना चाहिए। तो उसके लिए कोर्ट को ये पावर दी गई है कि कोर्ट चाहे तो उसकी कुछ पेनल्टी रिड्यूस कर सकती है या पूरी की पूरी वेव कर सकती है। The court or tribunal may reduce or waive any penalty leviable against any partner or employee of a LLP if it is satisfied that LLP has provided useful information during investigation of such LLP, कि उस पार्टनर और एम्प्लॉय ने कुछ यूजफुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी है। Where any information given by any partner or employee leads to LLP or any partner or employee of such LLP being convicted under this act or any other act. तो सीधी सी बात विसल ब्लोइंग से नाम पता लग जाता है कि कोई भी पार्टनर या एम्प्लॉय किसी भी तरीके से हेल्प करता है इन्वेस्टिगेशन में, तो कोर्ट पे पावर है कि उसकी पेनल्टी को या तो रिड्यूस कर दे या वेव ऑफ कर दे। ठीक है, फटाफट करिए यहाँ तक।
चलिए बात करते हैं LLP की फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स की। फाइनेंशियल डिस्क्लोजर से रिलेटेड जो प्रोविजन है वो सेक्शन 34 और सेक्शन 35 के अंदर है और बहुत ही सिंपल प्रोविजन है। सबसे पहली बात क्या कही गई है कि जो भी LLP के बुक्स ऑफ अकाउंट्स होंगे या तो वो कैश बेसिस पे होने चाहिए या एक्रुअल बेसिस पे। ऐसा नहीं है कि आप दोनों का मिक्सचर यूज कर रहे हैं। सेकेंड चीज, it should be as per the double entry book keeping. ये नहीं है कि आप सिंगल एंट्री के हिसाब से इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स मेंटेन कर रहे हैं। थर्ड चीज, ये रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करने हैं रजिस्टर्ड ऑफिस में। फोर्थ चीज, कितने टाइम के लिए, for such period as may be prescribed. जितने साल प्रिस्क्राइब किए गए हैं उतने सालों के लिए आपको मेंटेन करने हैं और जनरली ये 8 इयर्स होते हैं।
तो बेसिकली चार बातें, बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी है कैश बेसिस या एक्रुअल बेसिस पे, डबल एंट्री होना चाहिए रजिस्टर्ड ऑफिस में और for a period as may be prescribed. इसके अलावा LLP को एक statement of account and insolvency जो है वो प्रिपेयर करनी होती है हर फाइनेंशियल ईयर की, और उसका मैक्सिमम टाइम है 6 months from the end of such financial year. मतलब कि let us assume 2018-19 है, तो 2018-19 जो है वो 1 अप्रैल 18 से लेके 31 मार्च 2019 तक होता है। तो जिस दिन वो एंड होता है उसमें आप 6 मंथ्स ऐड कर दीजिए तो 30 सितंबर 2019 तक वो आपकी बन जानी चाहिए। और सिर्फ बन नहीं जानी चाहिए, it shall be signed by the designated partner, और उसे हमें सबमिट करना होता है रजिस्ट्रार को in prescribed manner with prescribed fees. ठीक है, तो सिर्फ बनाना is not sufficient, it should be signed as well as submitted to the registrar in a prescribed manner. Apart from that, जो थर्ड एस्पेक्ट आता है, accounts of LLP to be audited as per the rules prescribed. However, central government may exempt any class of LLP from the requirements by notification in the official gazette. ये क्या है, बड़े ध्यान से देखिए। देखिए, जो भी LLP है उसके भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट होंगे, जैसे कंपनी के ऑडिट होते हैं। ऑडिट मतलब जो चार्टेड अकाउंटेंट उनको चेक करता है और अपनी रिपोर्ट देता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है या नहीं। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को ये पावर है कि किसी स्पेसिफिक कैटेगरी की LLPs को एग्जेम्प्ट किया जा सकता है। सपोज, सपोज कोई ये नोटिफिकेशन नहीं, मैं एज्यूम आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ सिर्फ हाइपोथेटिकल, कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन निकाल दिया कि जो भी LLP फर्म, LLB मतलब एडवोकेट्स की फर्म है, वो बेसिकली उनको ऑडिट करवाने की जरूरत नहीं है। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट पे पावर है, सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है अगर वो चाहे तो, और उसके लिए नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में निकलेगा। अगर LLP प्रोविजंस के साथ कंप्लाई नहीं करती है तो क्या होगा? Any LLP which fails to comply with the provisions of this section shall be punishable with a fine which shall not be less than 25,000 but may be extended to 5 lakh. मतलब अगर LLP प्रोविजंस के साथ कंप्लाई नहीं करती है तो 25,000 रुपए से लेके 5 लाख रुपए तक की पेनल्टी लग सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से देखिए इसको। और सिर्फ LLP पे फाइन नहीं लगेगा, साथ में डेजिग्नेटेड पार्टनर पे भी फाइन लगेगा। The with fine which shall not be less than 10,000 but may be extended to 1 lakh. मतलब डेजिग्नेटेड पार्टनर जो है उसकी पर्सनल लायबिलिटी होगी और कम से कम 10,000 की पेनल्टी और मैक्सिमम 1 लाख रुपए तक की पेनल्टी उसको भी देनी पड़ सकती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि मिनिमम पेनल्टी LLP पे कितनी लगेगी, मिनिमम पेनल्टी डेजिग्नेटेड पार्टनर पे कितनी लगेगी और मैक्सिमम कितनी हो सकती है, और कब लगेगी जब सेक्शन 34 के प्रोविजंस आपने कंप्लाई नहीं किए, जो कि अभी आपने देखे। ठीक है, इसके बाद एनुअल रिटर्न सेक्शन 35, बहुत ही simple. Every LLP shall file annual return duly authenticated with the registrar within 60 days from the closure of financial year in the form and the manner accompanied by such fees as may be prescribed. मतलब क्या है इसका? देखिए बेसिकली है क्या, एनुअल रिटर्न में क्या होता है, कंपनी को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और उसके अलावा कुछ प्रिस्क्राइब्ड इंफॉर्मेशन जो है वो सबमिट करवानी होती है। तो उन्होंने वही बोला कि 2018-19 है जैसे, तो ये एंड होता है 31 मार्च 2019 को, इसमें आप 60 डेज जोड़ दो तो मोटा मोटा जो है ये 30 मई 2019 आपका आएगा। तो 30 मई 2019 तक आपको अपनी एनुअल रिटर्न, जिसमें mainly financial statements plus other prescribed information होती है, वो आपको रजिस्ट्रार के पास सबमिट करवानी है in a prescribed manner with prescribed fees. और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो पेनल्टी लगेगी, और पेनल्टी सेम है as section 34, that is LLP पे 25,000 से 5 लाख रुपए तक की और डेजिग्नेटेड पार्टनर पे 10,000 से लेके डेढ़ लाख, एक लाख रुपए तक की। तो पेनल्टी एकदम सेम है जो सेक्शन 34 के अंदर है, आप पढ़ के भी देख सकते हैं। तो ये था financial disclosure, one of the important part of LLP act 2008। बड़े अच्छे से इसको प्रिपेयर करिएगा। चलिए अब बात करते हैं कन्वर्जन इनटू LLP की। देखिए बहुत सिंपल है, अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है, आप उसे LLP में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इट इज पॉसिबल, और उसके लिए प्रोविजंस जो सेकंड शेड्यूल के अंदर स्पेसिफाइड हैं वो अप्लाई होंगे। सेम वे अगर कोई प्राइवेट कंपनी है उसको आप LLP में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसे आप कर सकते हैं, और उसके लिए जो प्रोविजंस इस चैप्टर में है as well as in third schedule वो अप्लाई होंगे। अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है उसको भी आप LLP में कन्वर्ट कर सकते हैं, और जो फोर्थ शेड्यूल में प्रोविजंस हैं वो अप्लाई होंगे। शेड्यूल नंबर जो है आपको याद रखने हैं। अब registration and effect of registration ये आपसे पूछा जा सकता है सेक्शन 58। देखिए आप रजिस्ट्रार के पास अप्लाई करते हैं for conversion of firm, private company, unlisted company, जो भी आप कन्वर्ट करना चाहते हैं LLP के अंदर, और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब सबमिट कर देते हैं, प्रिस्क्राइब फीस आप जमा करवा देते हैं। तो उसके बाद रजिस्ट्रार आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन देगा। Registrar on being satisfied from conversion of firm, private company और unlisted public company will issue the certificate of registration. ठीक है, उसके बाद जब आपको LLP से LLP का सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, तो सपोज आपकी प्राइवेट कंपनी थी जिसको आपने LLP में कन्वर्ट किया, तो जो भी प्राइवेट कंपनी का आपका रजिस्टर्ड ऑफिस था उसका जो भी कंस रजिस्ट्रार है उसको आप जो है इन्फॉर्म करेंगे कि आपने प्राइवेट कंपनी को LLP में कन्वर्ट कर लिया। The LLP shall within 15 days of the date of registration, जिस दिन उसे रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट मिला उसके 15 दिनों के अंदर
Inform the concerned registrar of firms और registrar of companies as the case may be. भाई अगर फर्म से आपने LLP में कन्वर्ट किया है तो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स को, और अगर कंपनी से, प्राइवेट कंपनी या अनलिस्टेड कंपनी से आपने LLP में कन्वर्ट किया है तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को आपको इन्फॉर्म करना है about the conversion and of the particulars of the LLP in such form and manner as may be prescribed. ये जो मैंने पोर्शन कट किया है ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है। तो फर्स्ट पॉइंट ये लिखेंगे, सेकंड पॉइंट ये लिखेंगे, थर्ड पॉइंट ये नहीं लिखना आपको, ये लिखना है। Upon such conversion, LLP and partners of newly converted LLP shall be bound by the provisions of various schedules. और एक बार कन्वर्जन हो गया तो जो भी LLP Act के अंदर प्रोविजंस दिए हुए हैं, शेड्यूल्स दिए हुए हैं, उससे LLP और उसके पार्टनर्स जो हैं वो बाउंड होंगे। तो पहली चीज आपको इसमें याद रखनी है, फर्म को, प्राइवेट कंपनी को, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को, लिस्टेड को नहीं, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को आप LLP में कन्वर्ट कर सकते हैं। कौन से शेड्यूल नंबर्स हैं ये पता होनी चाहिए, उसका क्या इफेक्ट होगा। This is the first, this is second and this is the third point. Very important, बहुत अच्छे से इसको आप एक बार नोट डाउन कर लीजिए फास्ट। उसके बाद effect of registration, same as company act जो आप पढ़ चुके हैं, उसमें आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर फॉरेन LLP, तो देखिए central government has the power to make rules in relation to establishment of place of business by foreign LLP. अगर कोई फॉरेन LLP है और वो हिंदुस्तान में अपना प्लेस ऑफ बिजनेस एस्टेब्लिश करना चाहती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि इससे रिलेटेड वो रूल्स बना सकती है। समझ में आई बात? चलिए, बहुत ही important topic winding up and dissolution. तो देखिए LLP का वाइंडिंग अप और डिसोल्यूशन कैसे हो सकता है और कौन से सर्कमस्टांसेस में हो सकता है। देखिए वैसे तो हम इसको दोनों वर्ड्स को इंटरचेंजेबली यूज करते हैं, और अगर आप स्पेसिफिक डिफरेंस देखना चाहते हैं तो वाइंडिंग अप क्या होता है, बेसिकली जब बिजनेस के सारे अफेयर्स क्लोज हो गए ए टू जेड, मतलब ना कंपनी एग्जिस्ट करती ना असेट एग्जिस्ट करता, नथिंग। और बेसिकली डिसोल्यूशन जनरली हम रेफर करते हैं जब कंपनी के असेट्स बेचे जाते हैं to pay off the creditors, और उसके बाद फिर कंपनी बंद की जाती है। तो वैसे डे टू डे लाइफ में इंटरचेंजेबली यूज होता है और आपको कोई इसमें डिफरेंस में डीप में जाने की जरूरत भी नहीं है अभी। चलिए वाइंडिंग अप एंड डिसोल्यूशन, तो वाइंडिंग अप या तो वॉलेंट्री हो सकता है, पार्टनर्स खुद चाहें, या ट्रिब्यूनल के ऑर्डर पे। अब circumstances in which LLP may be wound up by tribunal, इस पे क्वेश्चन आने के पूरे चांसेस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहला, अगर if the LLP decides that LLP is wound up by the tribunal, अगर LLP डिसीजन लेती है कि भैया LLP जो है वो ट्रिब्यूनल उसे क्लोज कर दे, मतलब सर समझ में नहीं आया। देखिए हमने यहाँ पढ़ा था ना वॉलेंट्री, तो वॉलेंट्री ऐसा नहीं होता कि चलो जी कल से बिजनेस बंद करो, आपको ट्रिब्यूनल में अप्लाई करना पड़ता है और ट्रिब्यूनल ऑर्डर देता है कि ठीक है आप LLP क्लोज कर सकते हैं। और ट्रिब्यूनल ऑर्डर तब देता है जब वो ये इंश्योर कर ले कि जो भी क्रेडिटर्स हैं उनको पेमेंट हो गई है, किसी को कोई नुकसान नहीं होगा।
उसके बाद if the if for a period of more than six month, छह महीने से ज़्यादा वक्त के लिए number of partners of the LLP is reduced below two, दो से कम पार्टनर रहते हैं और वो छह महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया तो ट्रिब्यूनल will order की वाइंड अप कर दो। If it is unable to pay debts, LLP has acted against the interest of sovereignty and integrity of India and the security of the state of public order. कुछ भी उसने संविधान के अगेंस्ट या भारत की अगेंस्ट कुछ भी एक्टिविटी करी है जिससे सिक्योरिटी या किसी भी तरीके का कोई खतरा है, डिफेमेशन है, तो वहां पर भी ट्रिब्यूनल ऑर्डर कर सकता है। LLP has made a default in filing the with the registrar statement of account and solvency और एनुअल रिटर्न, दोनों हम पढ़ चुके हैं, for the five consecutive financial years, पांच फाइनेंशियल ईयर्स तक लगातार अगर statement of account and insolvency या एनुअल रिटर्न और लिखा हुआ है एंड नहीं, मतलब कोई एक चीज भी अगर पांच साल लगातार फाइल नहीं करी तब भी ट्रिब्यूनल में ऑर्डर की LLP क्लोज कर दी जाए। Tribunal is of opinion that it is just and equitable that LLP be wound up. कोई भी ऐसा सर्कमस्टांस जिसमें ट्रिब्यूनल को लगता है कि LLP बंद हो जाए वही ज़्यादा बेहतर है, तब भी ट्रिब्यूनल ऑर्डर कर सकता है। देखिए ये होती है कोर्ट की पावर। कभी भी आप ये प्रोविजन देखेंगे, ये क्या होता है, डिस्क्रिशनरी पावर कोर्ट को दी जाती है कि अगर सर्कमस्टांसेस लगते हैं कोर्ट को ऐसे हो चुके हैं कि it is better to shut down then court में ऑर्डर। तो ये कोर्ट की पावर बेसिकली काफ़ी जगह आपको देखने को मिलती है जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे। रूल्स तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इससे रिलेटेड रूल्स सारे के सारे फ्रेम करेगी, ये सारे आपको याद होने चाहिए, टू एफ पूरे चांसेस हैं इसके ऊपर क्वेश्चन आने के। चलिए बात करते हैं मिसलिनियस प्रोविजंस की। देखिए जैसे कोई भी पर्सन LLP के साथ डील कर रहा है, चाहे उसे लोन दे रहा है, चाहे कोई भी बिजनेस ट्रांजैक्शन कर रहा है, सेम मैनर के अंदर कोई पार्टनर भी LLP को लोन दे सकता है या LLP के साथ बिजनेस ट्रांजैक्शन कर सकता है। तो पार्टनर में lend money to and transact other business with the LLP, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद application of the provisions of the company act, क्या कंपनी एक्ट के प्रोविजंस LLP पे एप्लीकेबल हैं? तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है via notification in official gazette कुछ प्रोविजंस जो है कंपनी एक्ट 2013 के वो नोटिफाई कर सकती है कि वो LLP पे अप्लाई होंगे कंप्लीटली या अप्लाई होंगे partially, that is with certain exceptions या modifications as may be specified. तो सेंट्रल गवर्नमेंट को ये पावर दी गई है कि कंपनी एक्ट 2013 के प्रोविजंस वो LLP पे एप्लीकेबल करवा दें, इधर कंप्लीटली और विद सर्टेन मॉडिफिकेशंस और you can say exception. उसके बाद ये not relevant कोई इतना खास नहीं है, आपका मन करे तो पढ़ सकते हैं आप। मेन इसमें अब आता है ये payment of additional fees, that is section 69। क्या कहता है सेक्शन 69? अगर कोई डॉक्यूमेंट या रिटर्न हमें फाइल करना था रजिस्ट्रार के पास और वो फाइल नहीं किया गया इन द टाइम प्रिस्क्राइब, तो उसे आप फाइल कर सकते हैं after the time up to a period of 300 days. 300 दिन का एक्सटेंडेड टाइम आपको मिलता है। आप 300, सपोज उसकी डेडलाइन थी 30 सितंबर, आप 30 सितंबर तक नहीं फाइल कर पाए तो 300 दिन तक एडिशनल टाइम आपको अवेलेबल है फाइल करने के लिए। The date within which it should have been filed on payment of additional fees of rupees hundred per day, मतलब 300 दिन आपको एक्सटेंशन मिल तो जाएगा, लेकिन 100 रुपीज़ पर डे के हिसाब से आपको देना पड़ेगा। सपोज 200 डेज का डिले है, ठीक है, तो उस हिसाब से अगर आप देखें तो 200 इंटू सौ, ये आपका अमाउंट कितना हो जाता है, बीस हज़ार रुपये। Of such delay in addition to any fees as applicable for filing of such document. और ये फीस डिले की फीस है, ये नहीं है कि आपने जो सपोज एनुअल रिटर्न फाइल करने की पाँच सौ रुपये फीस है और आपका 200 दिन का डिले है, तो फिर आपके 500 प्लस बीस हज़ार टोटल बीस पाँच सौ हो जाएंगे। समझ में आई बात? तो इसी के साथ आपका LLP Act जो है कंक्लूड होता है। फटाफट एक बार सारे रिवाइज करिए।
चलिए बात करते हैं change in the name of LLP। देखिए, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि LLP ने जो नाम रखा है वो अनडिजायरेबल है, अनडिजायरेबल है मतलब किसी इलीगल एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करता है या वो गलत इमेज, अ, लोगों के सामने लेके आता है, या जो नाम उन्होंने रखा है वो ऑलरेडी किसी एग्जिस्टिंग LLP से एकदम आइडेंटिकल है या बहुत मिलता जुलता है, तो वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर कर सकती है कि LLP को अपना नाम 3 महीने के अंदर या एज लॉन्गर पीरियड जो सेंट्रल गवर्नमेंट में अलाउ उसमें उसे ये नाम चेंज करना पड़ेगा। अगर LLP कंप्लायंस नहीं करती है, मतलब अपना नाम within a stipulated time change नहीं करती है, तो it shall be punishable with a fine which shall not be less than 10,000 और may extend to rupees 5 lakh। तो 10,000 से 5 लाख रुपए तक का फाइन LLP पे लग सकता है और डेजिग्नेटेड पार्टनर पे भी फाइन लग सकता है which shall not be less than 10,000 but may extend up to 1 lakh। मतलब 10,000 रुपये से 1 लाख रुपए तक का फाइन जो है वो डेजिग्नेटेड पार्टनर पे भी लग सकता है।